क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है Integration टेन एक्स सी की पावर थ्री एक्स और डी एक्स क्योंकि हम इसका डायरेक्ट Integration सॉल्व नहीं कर सकते और ना ही Integration बाय पार्ट वाला मेथड लगा सकते हैं, क्योंकि ये दोनों ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, डिफरेंट फंक्शन नहीं है। और इस, इसका Integration हम सिर्फ सब्सटीट्यूशन मेथड लगा के ही सॉल्व कर सकते हैं। सब्सटीट्यूशन मेथड लगाने के लिए पहले उसको Integration, Integration करने के लिए पहले फंक्शन और उसका डेरिवेटिव की फॉर्म में लेके आना होता है। ये देखें टेन एक्स है, सीकेंट स्क्वायर एक्स और सीकेंट एक्स को हम सेपरेट करके लिख लेंगे यहाँ पे, क्योंकि सीकेंट एक्स, सीकेंट एक्स और उसका डेरिवेटिव क्या होता है, सीकेंट एक्स और टेन एक्स। ये सीकेंट स्क्वायर एक्स हम पहले लिखेंगे, अगर सीकेंट स्क्वायर एक्स फिर सीकेंट एक्स और टेन एक्स, सीकेंट एक्स और टेन एक्स जब लिखेंगे, क्योंकि सीकेंट एक्स यू, यू सब्सटीट्यूट करेंगे, लेट करेंगे कि you equal है साइन एक्स के और सम सीकेंट एक्स के, और सीकेंट का डेरिवेटिव होता है सीकेंट एक्स और टेन एक्स। तो ये सीकेंट का स्क्वायर दिया हुआ है तो यू का स्क्वायर और डी यू, ये मतलब इसका डेरिवेटिव है सीकेंट का। तो हमने यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दिया यू स्क्वायर डी यू। जब इसका Integration लेंगे तो यू की पावर थ्री ओवर थ्री प्लस का सी। आ, हमने किसकी जगह पे यू को सब्सटीट्यूट किया था, सीकेंट की जगह पे, तो दोबारा हम सीकेंट को सब्सटीट्यूट कर देंगे यू की जगह पे। वन बाई थ्री यू की जगह पे सीकेंट की power three x plus c. Thank you.